हेलो गाइज, वेलकम टू अनक एडमी यूपी पेस्सी, मैं खुश्मी नतुरेदी, एक बार फिर से हूँ आपकी क्लास में आपको आज की करेंट अफेर्स पढ़ाने के लिए, यानि की 5 जुन 2020 की करेंट अफेर्स पढ़ाने के लिए, देखें कुछ प्रॉब्लम्स थी, इ अगर आपर उपने क्रेंट आफेर्स का प्रॉड़ करने के कोशिश करियाती है, साथ ही साथ अगर आप इन पूरी की पूरी पूरी चारेण परफेर्स का पीडिया राउन्रोड करना चाहते हैं तो आप इसी वीडियो के नीचे दियेगए टेलीग्राम चानल के लिंक पे आपको इसका PDF एसली अवेलेबल हो जाएगा तो पांस तारीक भी आगई है तो मैंने इसलिए बोला क्योंकि चार्ज उनको अच्छे कासे लोगों ने देख लिया है जितने मैं एक्सपेक्ट करती हुए इस उतने वच्छों ने तो देखी लिया है जल्दी में करोगे तो आपकी नेगेटिव वार्किंग भी हो सकते क्योंकि कोश्चन गलत भी हो सकता तो गलत ना हो इसलिए सो समझ के आंसर करेंगे तो आपका पहला कोश्चन है आपकी आज की करें इंटर्फेर्स का इसमें आप से बोल रहे हैं और मुझे लगा कि मेरे समय में क्यों नहीं हुआ था खैर मैं इसके आपको ऑप्शन देरी हूँ प्रकाश है ट्यूलिप है शशक्त है या प्रेणा है सारे हो गए बट आपको मैं बता दूँ कि इसका जो नाम है क्या है वो ट्यूलिप है अब है क्या इसमें जितने लोगों ने भी 12th क्वालिफाई किया है उनके लिए बड़ी ही अच्छी चीज है केंद्रिय मानव संसाधन विकास मंत्री शीरी रुमेश पोकरी आलनिशंखी काफी इस बार लाइंग लाइट में रहे हैं पूरे के पूरे के पूरे COVID-19 के दौर में और केंद्रिय आवास और शेहरी विकास मंत्री सुदंतिर प्रभार श्री हरदीप एसपुरी ने मिलकर देश में अपनी तरह का पहला अर्बन लर्निंग इंटर्शिप प्रोग्रम ट्यूलिप लॉंच किया है इसके अंतरगत इसना तक इस्तर की सिक्षा पूरी कर चुके नए सात्रों को देश भर के शहरी स्थाने निकायों और स्मार्ट शिटी जैसे प्रोजेक्ट में इंटर्शिप करने का मौका मिलेगा इसके साथ ही दोनों मंत्रियों ने ट्यूलिप का एक पॉर्टल भी जारी किया है तो अगर आपके पास में कहीं पर भी काम नहीं है और अगर आपको लगता है कि आपकी पढ़ाई किसी ना किसी तरीके से क्या हो रही है और रुक रही है बीश में 18 महीने की समय अवधी है आपके पास में, इस 18 महीने की समय अवधी में आप पढ़ाई कर सकते हो, इंटर्नशिप कर सकते हो, एक्सपीरियंस गेन कर सकते हो, तो आप आगे की पढ़ाई भी कर सकते हो, बट विद एक्सपीरियंस ले सकते हो, और उसका बड़ा ही अच्छा रो मेरा जहां तक का अपने एक्सपीरेंस है तो मैं वहां पर इस तरीके से चीजे बोलते हूं कि रटी रटाई चीजे आपसे नहीं पूछी आती है अगर देश डिमांड करता है किसी पीसस अधिकारी की किसी भी लेवल के अधिकारी की तो उसके डिमांड यह होती है कि हम वही आपकी पुरानी चीजों को ना करके हम कुछ इनोवेटिव आइडियास जन्रेट करें जो कम कॉस्ट के हो जिससे हमें एक्टिमम ऑप्टिलाइजेशन ऑफी रसोर्स हो सके यानि कि जितना हमने पैसा लगाया नहीं उससे ज्यादा हम क्या कर सके अपने बिजनस में गाइन कर सके तो इस तरीके का कुछ इनोवेटिव आपका जो डिमांड होती है उसको डिमांड करती है गॉर्मेंट भी तो जब आप लोक बोलते हो कि कई बार मैं हमारा नहीं हो पाता या हमारे साथ में यह समस्य है तो आप हर एक चीज को डिफरेंट डिमेंशन में सोच करके आंसर करन इसमें जो क्वालिफिकेशन है आपसे बोला जारहे है कि ग्रेजवेट होने चाहिए तो आप बी टिक हो सकते हो बी आर्किटेक्टर का अपनी कोर्स है या बी आक का कोर्स किया हो आपने आपने बी प्लानिंग और बीसी और आधी बहुत सारे इसनातिक डिग्री प्राप् इसवा शहरी स्थानिय निकायों और स्मार्ट शहरों के माध्यम से भारत में इंटर्शिप का बड़ा आउसर प्रिदान करेगा ठीके तो आपको इसको यादटने यहां पे कुछ स्पैलिंग में स्ट्रेक हैं को प्लीज अवाइड करिएगा हिंदी है टाइपिंग करने मे इससे ज्यादा से ज्यादा युवाओं को शहरी सानिय निकायों के विस्तरत कामकाज जो डिटेल आपका वर्क होता है उसके डारेक्ट एक्स्पीरिंस का लाब मिल सकेगा बल्कि इसके जरीए एक ऐसा मानव समसादन पूल भी तयार होगा एमन रिसोर्स पूल भी रेडी ह जिससे उद्योग अपनी आवशक्ताओं के अनुभव या अनुरूप अपने कार के लिए अपनी जो काम हैं उनको अनुबंदित कर सेके उनको प्लान कर सके एक या कॉंट्रेक्ट कर सके इस प्रकार के टूलिप अर्बन लर्निंग इंटर्शिप प्रोग्राम भारत के अनुभव की दोहरे लक्ष को पूरा करने में भी मदद करेंगे साथी साथ में आपको बता दूं कि इसकी या शुरुआत वर्ष्ट दोहजार पच्छे सब्सक्राइब और आपका एक करोड सफल इंटर्शिप के लक्ष को पूरा करने के लिए महत्वपूर कदम है तो आपको समझ में आ गया होगा मुझे नहीं रगता कि काफी दिफिकल्ट था दन आपका और काफी मुझे इंटर्सिंग लेगा क्योंकि बिल्कुल डिफ्रेंट था ये कोविड-19 से लेकर के दिल्ली अम्रसर कटारा कटरा आपको पता है अम्रसर पंजाब में आपको पता है दिल्ली कहां पर आप सभी को पता है तो ये एक्स्प्रस वे बन रहा है अब आपसे बूला जा रहे है कि ये जो एक्स्प्रस वे है वो निम्नलिकित में से किस प्रोजेक्ट के तहत विकसित किया जा रहा है भारत माला परियोजना है सागर माला परियोजना है रास्टे रा एक्सप्रस्वे का विकास किया जा रहा है केंद्रिय सडग परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिंगड करी जब आप डेली डेली पढ़ते रोगे तो आपको सारे मिनिस्टर के नाम याद हो जाएंगे आपको नहीं कोशिश करनी कि आप सारे मिनिस्टर की लिस्ते क्या ह आप उनको याद करें आप जो भी चीज़े हाइलाइटे होते उनको अगर देखोगे तो आपकी हैबिट बनजाएगी इन्होंने दिल्ली अमरच सर एक्स्प्रस्वे के तहरत अम्रच सर तक नए संपर्क मार्ग की घोश्ना की है दिल्ली अम्रच सर कत्रा एक्स्प्रस्व से अम्रत सर शहर और पंजाब के सुल्तानपुर लोदी गोइंदवाला साहिब खोर साहिब और डेरा बाबा नानक करतारपुर साहिब इंटरनेशनल कॉरिडोर जैसे धर्म के अन्य केंद्रों को वेकल्पिक और सबसे छोटी सब्सक्राइब के अन्य कोशिश करी जाएगी इस माला के थ्रू यानि की भारत माला के थ्रू इस एक्सप्रस्वे के बनने से अम्रसर से दिल्ली और अंतराष्टी हवाई एड्डे तक का जो यात्रा समय है वो घट करके चार घंटे रह जाएगा ठीक तो चार घंटे तो आठ घंटे में से चार घंटे अब हमें लगेंगे पहले चरण की एक्सप्रस्वे के निर्माद पर करीबं पच्छी सार करोड रुपय की लागत आने का अनुमान है ऐसा हमें लग रहा है कि पच्छी सार करोड तक आ जाएगा अब इसमें भी एक सी सीखने वाली बात ह में भी आप कह सकते हो कि हमें और ज्यादा फंड लगाना पड़े क्योंकि अभी हमने जो प्लानिंग करी है बजट हमने जो असाइन किया जाते तो उसके एकोर्डिंग आपका जो रेट होता है वो इंक्रीज होता है लैट देखते हैं कि क्या होता है आगे खेर आभी तो हम आपका प्रबंद निर्देशक मैनेजिंग डिरेक्टर के अतिरिक्त प्रभार का ठीके समहला है हरी शंकर दास ने विरेंद्रनात दत ने विजे कुमार चोहान नहीं अनुराक्तिर पाथीर नहीं पता है मैं अंजर कर देती हूं वही विरेंद्रनात दत है तो यह आपके प्रबंद निर्देशक बन गए है श्री विरेंद्रनात दत निर्देशक विपड़न यानी की मार्केटिंग होता है नैशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड ठीक है एन एफ एलके ने कंपनी के अध्यक्षव प्रबंद निर्देशक का अतिरिक्ति प्रभार समाल लिया है श्रीदत अक्टूबर 2018 से कंपनी में निर्देशक विपड़न के रूप में जड़े हुए हैं महार्शी दयानंद विश्विधाले से MBA, श्रीदतिकों फर्टिलाइजर्स, उद्योग के अलावा गेल इंडिया और ONGC जैसी बड़ी सरकारी कंपनियों में कारेका 35 साल से ज महानगर गैस लिमिटेड मुंबाई के बोर्ड में निर्देशक भी रह चुके थे तो आपको इतनी सारी शी से पता होंगे 1995 में गेल इंडिया में कारेब्रहार ग्रहन करने से पहले श्रीदत ने ONGC में भी 10 साल तक कारे किया है निर्देशक विपड़ान NFL के रूप में कारे करते हुए श्रीदत ने कंपनी की उर्वरक बिक्री को विगत दो वर्षों में 32 प्रितिशत व्रद्धी के साथ 43 लाख मीटर टन से 57 लाख मीटर टन तक आपका पहुंचाने में मुख्यभूमी का निभाई है इस अवदी के दोरान NFL ने उर्वरक उद्योग में अखेल भारती इस तर पर अपनी पहचान बनाई है सब्सक्ट पर अपने अप अच्छी बात है अगर मैं आपको NFL के बारे में राश्री एर उर्वरक लिम्टेट या आप बोल तरहों को नाश्री फटिली सिंट आहाँ को मैं अपको जाएगी और आप इन आरी चीजों को याद कर लोगे तो आरे शौट-वर्ड आप को अवे कि वेरी फ्रेंक मैं भी यह चीज हमेशा आपका एकसेप्ट करती हूं आपसे बोला जा रहे है कि नैशनल फर्टिलाइजर स्लिम टेडरासाइनी कुरवरकों जैवी कुरवरकों और आपके अद्योगी करसाइनों का भारत राज्य सौमित वाला उत्पादक है 2018 के भारत में और वरकों का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक था यानि कि प्रोड्यूसर ता इसके साफना एक सितंबर 1989 को ही थी भागोलिक दायरा जो है यानि कि आपका जिग्राफिकल लिंदा जो इसकोप है वो इंडिया है है हैड़क्वार्टे इंका नोइडा में है तो आपका है तो नोइडा में इसका क्या है अथोरिटी में है इसका ओफिस एंड यह है आपके विरेंद्र नादद तो एक्सपिरेंस इंसान है होफुली आगे प्रोग्रस करवाएंगे आपसे नेक्स प्रिश्न में बोला जा रहा है कि भूटान की शाही सरका आप सभी को बत हमालन शेत्र में होने के बाद भी यह देश्य है भूटान है बहुत ही शांति पूर्वक है बहुत ही साफसुत्रा है यह बारे बात हो गई एंड अभी हम लोग देख लेंगे कि भूटान की जो शाही सरकार है और भारा सरकार है इनके बीच में संझोता गया आपन यानि कि संधर्ब्व में नосьमें स्मधिय कौन से कथन यह सारे स्टेट्मेंट्न कैनि वेग्यान में वीज्यानिक और इसकी तारिक से लागू होता है और 15 वर्षों के अविजयत तक लागू रहेगा पंदरा साल तक लग जाएगे आपसे यह भी बोला जा रहे है कि यह जो सम्झोता हुआ है तो सम्झोता अन्यम्र की चेत्रों को कवर करेगा अप्षिष्ट, वेस्थ, रासाइनिक प्रबंदन, चैमिकल मेनजमेंट, जलवायू परिवर्तन, वह सभी लोग उसे पीडित है और ऐसे अन्यचेत्र हैं जिन पर सही तुरूप से निर्ने लिया गया है दी ऑप्षिन है उसमें बोलने उप्रोक्ट में सारे सही है तेखिए अगर आप यूपी पीसे की बात करो तो हाँ यह आपके जो मेरे साब से सारे ऑप्षिन सही है बट अगर आप बहुत जादा फैक्चल इंफरमेशन की बात करोगे और करन्ट डिफिर्स की बात करोगे यूपेसी में में इनके अंदर का भी जो कंटेंट है वो थोड़ा सा चेंज हो जाए बट इस्टिल बहुत जारे डिफिकल्ट नहीं है बट आपको एक एक पॉइंट करना पड़ेगा ठीक है अब इसमें मैं प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी के अधिक्षा में समझोता ग्यापन दोनों देश में लागू कानूनों और कानूनी प्रावधानों को ध्यान में रखते हुए एक्विटी पारसपरिकता और पारसपरिक लाभों के आधार पर दोनों देशों को पर्यावरण के संदक्षन और प्राकरतिक संसाधनों के प्रबंदन में के चेत्रों को गवर करेंगा वायू हुआ पुषिष्ट हुआ आपका कैमिकल मैनेजमेंट हुआ जल वायू परिवर्तन हुआ और ऐसे अन्य शेत्र हुए जिनके ओपर सही तुरूप से निर्ने लिया गया सही स्टेट्मेंट यह समझाता ग्यापन साक्षर की तीथी से लागू रहेगा थीक इसके पहले हम लोगों ने जब देखा था तो वहां पर बोल रहे थे आपसे क्या कि जो हमारा फर्स पॉइंट था पहले वाला एंड पंदरा वर्शों की अविजी तक लागू रहेगा ठीक है तो यह वाला जो ऑप्शन हो गया वो क्या हो गया गलत ह अब उपर वाला जो ऑप्शन है यहां पर बोलने प्रत्वी वग्यानिक और तक्नीकी सहयोग यह पर्यावरण के लिए है तो यह भी क्या हो गया गलत हो गया बहुत अब डिटेल में पढ़ेंगे आपने बोला समझौता इनलेकित चेत्रों को कवर करेंगा तो यह वाला जो कोशन है तो आपका सही ऑप्षन हो जाएका उच्छन को अब देख लिचे इसे बोला गया कि सम्झवता ता कि तहाथ सार्वजनिक और निजी दोनों चेत्रों के माद्यम से अनुभवों सर्वत्तम कारे प्रणालियों और तक्निकी जानकारियों को आदान प्रदान करने के सासत सतत विकास यानि की सस्टेनेबल डिवलप्मेंट में योगदान भी दिया जाएगा ठीक भारत सरकार के पर्यावरण वन और जल्वायू परिवर्तन मंत्रा ले ठीक है के केंद्रिये प्रदूशन नियंतरन बोड और आपका भुटान सरकार की रास्टी पर्यावरण आय रहे हैं इ बुलेटिन ठीक है अब पढ़ाई नहीं रुकेगी ठीक है पढ़ाई नहीं रुकेगी किस राजय सरकार के पहल है उत्तर प्रदेश वद्यपरदेश आसम और पंजाब देखिए ये आपके मद्यपरदेश की पहल है और जब से शिवरा सिंग चौहान जी आये ह तो अन्टिल और अन्लेस की वह आपकी कंप्लीट नहीं हो जाती तब तक आप इसको प्रॉपर तरीके से एक्जेक्योटेड़ नहीं मानोगे तो प्रॉपर इंप्लिमेंटेशन भी बहुत जादा इंपॉर्टेंट है आपसे बोलने हैं कि मद्यप्रदेश में स्कूली सिक स्कूल सिक्षा विभाग के ए बॉलेटिन अब पढ़ाई नहीं रुकेगी विमोचन 4 जुन 2020 को मंत्राले में प्रमुक सचीव स्कूल सिक्षा श्रीमती रश्मी अरुन शमी ने किया इस ए बॉलेटिन के मात्रम से अब विभागी ये कार्रे वैश्विक पटल पर प्रदर भी किया गया है विभाग दौरा मा अप्रेल एवं माई में संचालित विभी निगति विदियो एवं योजनाओ की समाचार सुरूब जानकारियों के साथ उनसे संबंदित वीडियो फोटो एवं अन्य जानकारियों की डिजिटल लिंक भी संबंदित खबर के साथ होंगे जिनके माद्यम से समाचार से सम्मंदित विस्तत विवरंड देखा एवं पढ़ा जा सकेगा। E-Bulletin को Mobile ये Computer के माद्यम से Internet Google Search इस Link पर जाके क्लिक करके पढ़ा भी जा सकता है। मंद्य प्रदेश के बारे में राजधानी भोपाल है, राज़के पशु आपका बारा सिंगा है, राज़की अबरक्ष बरगत का पेड़ है, राज़की फल आम है, मुख्यमंतिर शिवरा सिंग चोहान है, राजपाल राल जी टंडन है। आपका अगला प्रिशन इसमें आपसे बोलने है कि निर्मिल कितमे से किस ने कर्मुचारी वेतन ट्रैकर मोबाइल एप्लिकेशन मेरा वेतन संसकरन वन लाउंच किया है। तो जो कि अभी उप्राजयपाल है आप की जांच किया गया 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 है . तो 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 इन जून 2020 को राजभवन में युटिमें कर्मचारी वेतन ट्रैकर मुगाइल अबिकेशन ट्लिकेशं मेरा वेतन संसकरनवन लांच कि यह रहा है श्री अरुन कुमार मेता वित्तिया आयुक्त वित्त श्री विपुल पाठ्थक लेफ्रियन कवर्णर के प्रधान सचे श्री महेश दास महानिर्देशक लेखा और कोशागार और अन्य वरिष्ठ अधिकारी सबसर पर उपस्तित थे नए लॉंच किये गए अप्लिकेशन का उद्देश कर्मचारियों को वेतन संबंदी जानकारी प्रधान करना है मेरा वेतन आपके लॉंच के साथ विशेश रूप से दूरस्व ग्रामीड शित्रों में तैनात कर्मचारी जिनकी DDO तक पहुंच नहीं है वे आसानी से अपने वेतन और अन्ने विवरोन तक आसानी से पहुंच सकेंगे उन्होंने कर्मचारियों के साथ साथ आम जनता के लिए सरकार के विविन निकारने और योजनाओं के लिए अधिक सुचालन का आवाहन भी किया है मेरा वेतन मुबाइल अप्लिकेशन को JK Paces अप्लिकेशन के कम्प्यूटी करन के लिए एंडिन प्रदान करने के लिए राश्य सुचनविज्ञान के इंद्र जमु और कश्मीर रवारा राज एंडरोइट प्लैटफॉर्म पर विकसित किया गया है एप JK Paces मुख्य प्रिष्ट पर उप्लब्द है और एप की स्थापना और उप्योग के लिए निर्देशक या निर्देश JK Paces पोस्टल पर उप्लब्द है एंड्रोइड आधारित एप कर्मचारियों को कहीं से भी और कभी भी उनके वेतन का विवरन देखने में सक्षम बनाता है यह वेतन मांग GPF NPS सब्सक्रिप्शन बत्ते कटवती GPF NPS स्टेट्मेंट इंकम टेक्स स्टेट्मेंट SLI स्टेट्मेंट आधी जैसी जानकारिया प्रदान करता है किसी कर्मचारी के वेतन का विवरन ट्रेजरी से भुकतान के बाद हर महीने अपडेट किया जाएगा मुख्याले जम्मू जम्मू और कश्मीर में है आपका अगला प्रेशन इस में आपसे बोल रहे हैं कि हाल ही में समाचारों में देखे गए बासु चटरजी कौन ते कल ही की न्यूस है आपको बता दूँ कि फिल्म निर्माता पटकथा लेखक वासु देव या वासु चटरजी सतर के दर्शक और अस्ती के दर्शक में हिंदी सिनेमा के मशाल वाहक चार जून 2020 को मुंबै में इनका निधन हो गया वे 93 वर्षके थे और उम्रे संबंदित जटिलताओं के कारण निधन हो गया उन्होंने हिंदी और बंगाली सिनेमा में काम किया और एक संबाद लेखक थे और कुछ फिल्मों का निर्माण भी किया उनका जन्में 10 जनवरी 1930 को ब्रिटिश भारत के अजमेर में हुआ था उन्होंने अपने कैरियर के शुरुआत एक मुंबई वासी की कार्ठोनिस्ट और इलिस्ट्रेटर के रूप में की थी लगबग दो दशक बाद उन्होंने फिल्म निर्माण का रुख किया और तीसरी कसम 1966 के फिल्मांकन के दौरान सहायक बसु बटचारे के रूप में काम किया जिसने सर्वशेश्ट फीचर फिल्म के लिए राश्य फिल्म पुरुसकार भी जीता था उन्होंने निर्देशक के रूप में तीन साल बाद 1969 में अपनी पहली फिल्म सारा आकाश के साथ सुड़ात करी थी उनके सर्वशेश्ट कारे चोटी सी बात रजनी गंदा बातों बातों में एक रुका हुआ फैसला चमेली की शादी उस पर चित चोर पिया का घर और खटा मीटा है अस्सी और नब्बे के दशक में कुछ लोग प्रिये टीवी शो का निर्देशन भी किया जैसे की रजनी, दरपन और काका जी कहिन उन्होंने दूरदर्शन के ब्योमकेश बक्षी के दो सीजन के अधिक्ष्टा की जिसमें 34 अपिसोट से उन्हें अपनी फिल्म दुर्गा के लिए 1992 में परिवार कल्यान पर सर्वशेश फिल्म पर राश्य फिल्म पुरुसकार भी मिला अंते राश्य भारती 魃टी फिल्म एकाडवी लाइफ टाइंम अचीवमेंड अवार्ड प्राप्त की और सर्वशेश पड़कता के लिए फिल्म फियर सरवशेश निर्देशक और सरवशेश फिल्म के लिए आल उचकों का पुरुसकार भी प्राप्त किया आपका अगला प्रेशन इसमें आपसे बोल रहे है कि केंद्रिय मंत्री मंडल ने निम्लकित में से किस मंत्राले के अंतरगत भारती चिकित्सा और होम्योपैती के लिए और शदी कोश आयो गया कि पुनर इस्थापना को मंजूरी देदी है तो सन्नाम से समझ में आ रहा है य प्रदान मंत्री श्री नरेंडर मोदी के अदिख्ष्ठा में केंद्रिय मंडल अंतरगत के रूप में भारतिया और ओशदी और होमयोपैती PCIMORH के लिए और शदीकोश आयो की स्थापना की है यह उसको अपनी मंजूरी देदी है इसमें गाजयबाद में 1975 स्थापे दो के इंद्रिये प्रयोक्षालाओं फार्मा कपिया लेब्रोरेटरी फॉर इंडस्ट्रिल मेडिसिन और होमेपैतिक फार्मा प्या लेब्रोरेटरी का विले कर दिया गया है इसमें पी सी आई एम और एच की मिली हुई अवसंद्रचना और इसकी प्रयोक्षालाओं में आवर्शक संशोधन करके और आशिदी और प्रसादन सामगरी नियम 1945 के प्राभधानों को अधिकार देकर कानूनी दर्जा प्रदान किया जाए सकेगा बर्तमान में 2010 से स्थापित आयुष मंत्राले के अंतरगत भारती और आशद और भारती आशद और होमेपैथी के लिए आशद कोश आयोग एक स्वायत शाशी संगटन है विले का उद्देश तीनो संगटों किनों की बुनियादी धांचा सुविदाओं तक्नीकी मानव श्रम और वित्तिय संस्थानों का अधिक्तम इस्तिमाल करना है ताकि आयुर्वेद, सिद्ध, युनानी और होमेपैथी दवाओं के नतीजों के मानिकी करण में विद्धी की जा सके जिससे प्रभावी नियंत्रण और गुडवत्ता युक्त नियंत्रण के दिशा में बढ़ा जा सकेगा कफे डीचेल था बट से अगला प्रिष्ण इसमें आपसे बोल रहे हैं नियंकितमे से कौन ब्रिटिश फिल्म और टैलिविजन कला अकडमी के नया दिक्ष मने है पुषकर सक्षेना, उद्यकोटक, सुब्रमननियम सुंदर और कृषणिंदू मजूमदार कृष्णिंदू मजूमदार जो है यह आपके बने हैं बिटिश फिल्म और टेलिवीजन कला अकैडमी के नए अधिक्ष ठीक है अब क्या है पुरुसकार विजेता निर्माता टेलिवीजन निर्माता कृष्णिंदू मजूमदार बाफ्टा के पिछले करीब 73 साल के इतिहास में अधिक्ष के रूप में नामित होने वाले पहले विखती हैं पिछले 35 सालों के इतिहास में कृष्णिंदू मजूमदार बिटिश अकैडमी और फिल्म एंड टेलिविजन आर्ट्स के सबसे कम उम्र के अध्यक्ष है बैप पिपा हैरिस की जगा लेंगे, हैरिस अब डिप्ठी चेर परसंग के रूप में जारी रहेंगे कृष्णिंदू मजूमदार अब अगले 3 सालों तक इस पत की जम्यदारी सम्हा लेंगे कृष्णिंदू इससे पहले एक साल तक बाफ्टा के उपाध्यक्ष के पदभार पर भी रह चुके हैं कृष्णिंदू मजूमदार बीते 14 साल से बाफ्टा से जुड़े हुए हैं इससे पहले उन्होंने New Talent Committee के प्रमुक के रूप में और 9 साल Board of Trustee के सदस्य के रूप में काम किया इसके अलावा कृष्णिंदू मजूमदार ने साल 2012 में भी में पी प्लस यू नाम की प्रोडिक्शन कंपनी की भी सापना की थी बाफ्टा के बारे मता देती हूँ कि British Academy of Film and Television Arts बाफ्टा एक सोतंतरदान है जो United Kingdom में चलती छवी यानि कि फिल्म टेल्वीजन और गेम के कला रूपों का समर्थन करता है विकसित करता है और उनको क्या करता है बड़ा हवा देता है इसके स्थापना 1947 में हुई थी आप आफ्टा को याद रख सकते हो कि भारत की सतंता दिवस के साथ में हुआ था इसका मुख्याल है या मुख्याल है पिकाडिली लंदन में है या आप बोलोगे डबलू वण जे युनाइटेट किंग्डम वे है विश्व पर्रयावरण दिवस के संदर्भ में निमलकित कत्नों पर विचार करें इसका आंसर आप लोग करोगे खेर कर सकते हो तो कर दीजेगा अदर्वाइस मैं पढ़ाऊंगी आप देख लीजेगा बोलने कि विश्व पर्रयावरण दिवस 2020 का जो विश्य है वह प्रक्रितिक के लिए समय ठीक है सेकेंड स्टेट्मिन में बोलने कि पहली बार इस विश्य को मनाने की घोष्णा संयुक्तिराश्ट संग द्वारा सन 1988 में की गई थी अब इन दोनों में से कौन से गतन सही है पहले पढ़ लो फिर बता देना देखो बई प्रती वर्ष 5 जून को आज 5 जून है न को विश् विश्य पर्रावरण दिवस को मनाये जाने का मुख्य उद्देश पर्रावरण के पती लोगों में जागरुकता फिलाना है एंड पहली बार इस दिवस को मनानी की घोष्णा संयुक्तिराश्ट संग द्वारा 1972 में की थी 88 में नहीं था आपका 72 था एक बार इसको फिर से मनाये गया और विश्य पर्रावरण दिवस मनाने की शुरुआत स्वीरन की राजधानी इस टॉप हूम में हुई या 1972 में पहली बार पर्रावरण संबेलन आयोजित किया गया था जिसमें करीबन 119 देशों ने भाग लिया था तो हमारा फेहला स्टेट्मेंट से ही है इं स 2020 का जो विश्य है वो प्रकृति के लिए समय है बिल्कुल करेक्ट है इसका उत्देश प्रत्वी और मानव विकास का पर जीवन समर्तन करने वाले आवश्यक बुनियादी धाल्चे प्रतान करना है ठीक है प्रतिव वर्ष विश्व पर्रावरण दिवस के मौके पर जुन अगर मनुष्य को लौकडाउन ने हिलारा कर लग दिया हूं लेकिन पर्रावरण पर लौकडाउन का सताका रातमा कर पढ़ा है तो आप सभी लोग जानती हूँ है और इवन मैं भी जानती हूँ है रबशी ऑफ बश्यक बारे व फिश्यक परर्रावरण दिवस भी आगए इसके बारे में पूच्छन भी पूच्छाएंगे क्योंकि अपने आप में सारे के सारे डेस बहुत इंपॉर्टेंट है सो आपको इसके अच्छे लगे होंगे अगर अच्छे लगे हो तो प्लीज लाइक कर दीजेगा अगर शेयर कर दीजेगा और सब्सक्राइब भी करिएगा अने कैडवी के प्लेटफॉर्म को अगें थाइंक यू फॉचिंग दे सेशन बाबाई टाटा टेक विए